आज से तक्रीबन आधी सदी पहले उत्तर प्रदेश के बुंदेल खंडिला के में एक 9 साल की लड़की जमीन हडपने के खिलाफ अपने ही चाचा से लड़ जाती है और अपने चचेरे भाई का सर फोड़ देती है मजदूरी न मिलने पर मालिक की मकान को रातोरा दोस्त कर देती है इस सबसे नाराज उसके घर वाले मातर 10 साल की उम्र में उसकी उम्र से कई गुना जादा बड़े व्यक्ति के साथ जबरदस्ते उसकी शादी कर देते हैं पती के घर पर भी वा दमन शोशन वा बलातकार का श खाने में बलातकार का शिकार होती है वापस आती है तो डकेतों का गिरो उसका पारण कर ले जाता है और आपशी रंजिस में जब दूसरा गिरो उसे अपने गाउं ले जाता है तो कई दिनों तक दरजन और लोगों द्वारा फिर से बलातकार का शिकार होती है उसे नंगा पूरे गाउं में घुमाया जाता है यह सब कुछ सहते हुए उसकी उम्र 20 साल से भी कम होती है इसके बाद उस लड़की ने खामोशी से चुप रहना नहीं चोना उसने आत्मात्या भी नहीं की उसने चोना प्रतिरोध और बिना मुकदमे के उसे ग्यारा साल जेल में रखा गया जब उसने आत्मसमरपण कर दिया तब वो जेल से बाहर आती है और इस लोकतांत्रिक देश में चुनी हुई पत्निधी बनकर संसत्त तक पहुँचती है मगर इस देश ने कभी उसे स्वीकार नहीं किया आजाद भारत में पहली बार होता है कि संसत्त सत्र के वक्त दिल्ली के वी वी आई पी लाके में दिन दहाडे उसकी गोली मार कर हत्या कर दी जाती है अपरादी शान और शौकत से आकर कहता है कि उसने 20 साल पहले के ठाकुरों के अप्मान का बदला ले लिया है वमैला जो एक साथ जाती वाद सामन्त वाद और पित्रसता से लड़ती हुई अपने मुकाम में कामयाब होती आगे बढ़ती है मगर इस जमाने को वो रास नहीं आती है वमैला जो डकैट से रॉबिन हुट तक का सफर और दूर्गा भवानी की पूजा से बुद्धिष्ट होने की यात्रत तैं करती है जिस पर दुनिया में कई किताबें लिखी जाती है टाइम्स मैगजीन उसे दुनिया की विद्रोही नाइकाओं में शुमार करता है मगर इस देश के बुद्ध जीवी तबके के दौरा कभी वस्विकार नहीं की जाती है वमेला जो ये सवाल उठाती है कि सीता का अपहरण करने मातर पर रामण का हर साल पुतला जलाते हो और जब मैंने अपने अपमान का बदला लिया तो मुझे डकैत कहते हो वमेला जो कहती है कि मैं दुबारा कभी औरत बनकर गरीब कमजोर जाती में नहीं पैदा होना चाहूंगी वमेला जो ये खाब देखती है कि इस मुलक में कभी किसी औरत के साथ जल्म ज्यादती नहो एक लब सेना बना करके वह जेल में बंद महिलाओं से लेकर घरेलू हिंसा के शिकार महिलाओं के लिए काम करती है महिला के गुजरे अर्सा हो गया मगर आज भी वह अपने इलाके के लोग गीतों विवागीतों में बड़ी शान और शौकत से याद की जाती है कितना खराब लगता है एक उरत को अपने रोते हुए पती को छोड़ कर मरना जबकि मर्दों को रोती हुई इस्त्री को मारना भी बुरा नहीं लगता औरते रोती जाती हैं मर्द मारते जाते हैं औरते रोती हैं मर्द और मारते हैं औरते खूब जोर से रोती हैं मर्द इतनी जोर से मारते हैं के वे मर जाती हैं इतिहास में वह पहली औरत कौन थी जिसे सबसे पहले जलाया गया मैं नहीं जानता लेकिन जो भी रही हो मेरी मा रही होगी मेरी चिंता यह है कि भविश में वह आखरी इस्त्री कौन होगी जिसे सबसे अंत में जलाया जाएगा मैं नहीं जानता लेकिन जो भी होगी मेरी बेटी होगी और यह मैं नहीं होने दोंगा यह पंग्तियां हैं रमा शंकर यादो विद्रोही की और फूलन देवी पर बात करते हुए न जाने क्यों यह पंग्तियां बेतर मौजु होकर याद आती फूलन देवी एक ऐसी महिला जिसके साथ अन्याए उसके अपने इलाके के लोगों ने ही नहीं किया आजाद भारत के सबसे बड़े लोकतांतरिक संस्थान संसद में चुन कराने के बाद भी इस देश ने उसे न कबूल करके उससे जादा बड़ा अन्याए किया उसके संघर्षों को वो तवज्जों नहीं दी गई जो मिलने चाहिए थी फूलन देवी आजाद भारत में इस्तरी संघर्षों का एक प्रतीक बननी चाहिए थी जो नहीं बनी फूलन देवी को हिंसा का प्रतीक, डकैत, दस्य सुन्दरी और अपराधी घोशत कर दिया गया दुनिया में जिस महिला को विद्रोही नाईकाओं में शुमार किया गया हो उसे अपने ही देश में वह जगे नहीं मिले जिसकी वहकदार थी आज हम बात कर रहे हैं फूलन देवी के उस पूरे जीवन काल पर जिसे नई प्लडी को जानना बेहत एहम बन जाता है और खास कर महिलाओं के संघर्ष की जब बात हो जेंडर जेश्टिस की जब बात हो तो फूलन देवी की बात के बिना ये सारी बात्चेत अधूरी वह उथली होगी फूलन देवी का जन्म उत्तरप्रदेश के जालोन जिले के गुहरे का पुर्वा नामा के गाउं में 10 अगस्त 1963 को मलाह जाती के एक बेहत गरीब सामान परिवार में हुआ पेता किसान थे जिनके पास बहुत थोड़ी सी जमीन हुआ करती थी वह इलाका चंबल के आस पास का था जहां किसी भी तरह का कोई भी विकास कोई भी सुविधाएं बुनियादी सुविधाएं भी नहीं पहुँच पाई थी बेहत पिछड़े इलाके में, बेहत सामाने परिवार में, बेहत गरीब रिष्ट भूमे में, मला जाती में फूलन की परवरिश शुरू होती है फूलन जब 9 साल की होती है तो उनके चाचा मया दिन जब उनकी जमीन पर कब्जा करने की कोशिश करते हैं तो सारा परिवार खामोशी अक्तियार करता है मगर फूलन देवि अपने इंटरिव्यों से लेकरके अपनी आत्म कथा में इस बात को याद करते हुए कहती हैं कि वह अपने चाचा से लड़ती है और अपने चचेरे भाई का सर फोड़ देती ए है एक गटना का जिक्क फूलन देवि अपने जीवनी में करती है कि एक बार दिन भर काम कराने के बाद भी उसे जब मजदूरी नहीं मिलती है तो रात में उस मालिक के मकान को जाकर की गिरा देती है यानि फूलन बच्पन से एक विद्रोही तेवर में पलती बढ़ती है यह सब देखकर परिवार बेहत खफा होता है मातर 10 साल की उम्र में फूलन देवी का विवा उनसे 20-25 साल उम्र में बड़े अधेड पुतिलाल मला से कर दिया गया पुतिलाल मला के घर जब फूलन जाती है और जब दस्ति उनका गोना करायाता है एक इंटर्विव में फूलन की मा कहती है कि हम मजबूरी में उसे यहां से बेज रहते क्योंकि वह बहुत विद्रोही और गुसैल सुभाव की हो रही थी उसे नाराजगी होती है अपने आस पास के माहौल को देख करके और जब पुतिलाल मला के घर पूलन जाती है तो वहां बहुत जादा दमन, हिंसा, मारपीट के साथ साथ जबरदस्ती बलातकार का शिकार होती है फूलन बीमार होती है तो वापस अपने घर चलियाती है कुछ दिन बाद जब स्थती सामाने होती है और जब वापस अपने घर पुतिलाल मला के यहां जाना चाहती है तो उसे वहाँ जाकर पता चलता है कि उसमें दूसरी शादी कर लिए और इसे मार पीट कर बगा देता है फूलन वापस आती है जब फूलन अपने मा के यहां रहने लगती है और अपने चाचा से फिर अपनी जमीन के हिस्से को लेकर कर लड़ना शुरू करती है तो कहानी यह मिलती है कि माया दिन उन्हें जूटे मुकदमे में फिर से फंसाते हैं पुलिस पकड़ कर ले जाती है औ और वहाँ भी उसका शोशन किया जाता है। वहीं आपसी रंजिस में ठाकुर डाकुरों का एक गिरोह, जिसमें शिराम ठाकुर और लाला ठाकुर ये लोग होते हैं, जो आपसी रंजिस में किसी पुरुष के हत्या का बदला लेने के लिए फूलन देवी को जबरदस्ती उठा ले आते हैं और बहमई गाउं में कई दिनों तक दरजनों लोगों द्वारा फूलन का बलातकार किया जाता है। उसे नंगा पूरे गाउं में गुमाया जाता है। फूलन अपने इंटरिव्यू से लेकर कि अपने किताब में इस घटना को याद करते हुए सिहर जाती हैं और कहती हैं कि मैं पूरे गाउं से मदद मांगती रही लेकिन किसी गाउंवाले ने मदद नहीं की और मेरा कई दिनों तक शोशन होता रहा मैं बेहत बीमार और तूट चुके थी। और उसके बाद फूलन वापस जब किसी तरह भागने में सफल होती हैं तो वह डाकूओं के गिरों के साथ विक्रमला के साथ और नए तरह से अपने पूरे गिरों को एक जुट करती हैं और अपने अन्याय अत्याचार वशोशन का बदला लेने के लिए 14 फरवरी 1981 को बहमई गाउं में आती हैं वहाँ शादी चल रही होती है इस किसे को बहुत ध्यान से समझेगा इसको लेकर के इस सारा विवाद है कहाई यह जाता है कि फूलन निर्दोश गाहँवालों की हत्या कर देती हैं जिसमें 22 लोग 27 लोगों पर गोली चलती है 21 या 22 लोगों की मौत हो जाती है मगर जब फूलन देवी के अपने इंटरव्यू और अपने किताबों को पढ़ेंगे तो आपको यह पता चलेगा कि यह अत्त चुपाया गया कि फूलन देवी लगातार उन लोगों से यह पूछती हैं कि यह ठाकुर लाला राम और श्री राम कहा हैं आप हमारी मुख्विरी करते हो तो हमें इनका पता बता दो जितने लोगों ने हमारे बलातकार किया उस गाओं में कोई भी व्यक्ति फूलन की मदद नहीं करता न तो जब बलातकार होता है तब कोई गाओं वाला मदद करता है और न जिस दिन 14 फरवरी 1981 को जब फूलन बहमाई आती है तो वो पूछती हैं कि कहां है वो लोग आप मुझे बताओ मेरी मुख्विरी आप इन से करते हैं तो हम आपको छोड़ देंगे आप उनका पता हमें बता दीजिए लेकिन गाओं में सब लोग ये कहते हैं कि हमें नहीं पता कहा हैं कैसे हैं क्योंकि उसके आने के पहले वो सारे अपरादी जो बलतकारी थे वो गाओं छोड़ चुड़ चुके होते हैं और इसके बाद उस क्रोध में उस गुसे में फूलन जब ये कहती है कि आप क्यों आप नहीं बता रहे हो आप क्यों उनका पक्श ले रहे हो जो बलत कारी है, डिकेत है जिन्होंने मेरी असमत लूटी है, मेरी इज़त लूटी है और इस क्रोध में फूलन उस 22 लोगों के उपर फूलन का गिरो हमला करता है जिसमें से 21 से 22 लोग मारे जाते हैं आज भी आप जाएंगे तो वहां उन्हें शूर वीर कर्म वीर कहा गया है ये बात ठीक है इस पर आप बहस कर सकते हैं कि जिन्होंने बलातकार किया उनको नहीं मारा गया मगर हिंसा अपराद इन सब का अगर सामाश शास्त्री विशलेशन अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो आप किसी भी तरह से न्याय के प्रक्ष में नहीं खड़े हैं जिस महिला का इतना बलातकार हुआ वह महिला अपने इंटर्वी में बोलती है कि मेरे पास दो रास्ते थे या तो मैं आत्मत्या कर लेती या तो मैं चुप चाप सब सहती और जैसे बाकी महिला हैं सहरी थी वैसे सहती लेकिन मैंने ये समझा कि ये जो जाती वाद है बड़ी जाती के लोग छोटी जाती की महिलाओं को वस्तु समझते हैं फूलन अपने इंटर्वी में ये कहते हैं कि मैं अगर नहीं बोलती तो जाने कितनी महिलाओं का शोशन होता आया था वैसे ही जाने कितनी महिलाओं का शुषन होता चला जाता तो प्रतिरोज स्वरूप में प्रतिकार करते हुए मैंने उस जाती वर्चस के सामंती पित्त सतात्मक उस पूरी सनचना पर हमला किया और इसे ये कहा जाता है कि फूलन देवी हिंसा वहत्या की बात करती है तो जो शुषन महिलाओं पर आज भी चला आ रहा है और ये इंटर्विव आपको जरूर पढ़ना चाहिए भी भी सर्फ पर ये इंटर्विव मिलेगा जिसमें हाथरस की गैंग रेप पीडिता जब 2020-21 में उसके परिवार वाले बात करते हैं तो वह कहते हैं कि हमें तो आज भी नहीं नयाए मिल रहा है क्योंकि हम दलित हैं हम पिछरे सबके के लोग हैं अगर हमें नयाए नहीं मिला तो हम फूलन जैसा हतियार उठा लेंगे फूलन देवी ने वह आत्मेश्वास इस देश के महिलाओं के भीतर भारा दो साल तक उत्तर प्रदेश और मद्प्रदेश राजस्थान कई जिलों की कई राज्जों की पूलन को पकड़ती रही लेकिन वो नाकामयाब थी फूलन की तस्वीर तक पूलिस के पास नहीं थी और लगातार फूलन को अपराधी बना करके इनकाउंटर करने की कोशिश की जा रही थी बहमाई हत्या कांट के बाद उत्तरपदेश में वीपी सिंग की सरकार थी और वीपी सिंग ने स्तीफा दे दिया क्योंकि वो दस से उन्मूलन करके एक अभियान चला रहे थे मैं फिर से कह रहा हूँ जब आप डखैती को पढ़ें समझें तो एक बार उसका समाज रास्ति विशलेशन ज़रूर करिएगा कि कौन लोग डखैत बने और क्यों क्या जाती वर्चस में ठाकुरों के डखैती वाला मामला अगर सोचिए एक समाजिक सरचना में दलित पिछड़े आदिवासी हैं तो वह डखैत कैसे बनेंगे पहले यानि उनके उपर जाती सामनती ताकतों का दमन होता है उसकी प्रतक्रिया में यह किया गया लेकिन इस देश में डखैत डखैत कहकर के जैसे नकसली कहकर के आदिवासीों को मारा जा रहा है जैसे पाकिस्तानी आतंकवादी कहकर के मुसल्मानों को मारा जा रहा है वैसे ही डखैत की परिभाशा ही गलत है विमर्शी अधूरा है और इसलिए फूलन देवी के साथ कभी भी इस देश की अकेडमिया ने इस देश की बुद्ध जीवियों ने नहीं किया और दो साल तक फूलन देवी लगातार छिपती रही लेकिन जब इंद्रा गाधी की पहल पर अर्जुन सिंग की सरकार के सामने उन्होंने ये प्रस्ताव रखा कि वह समर्पन करेंगी तो उन्होंने 1983 में आत्मसमर्पन करने के लिए उत्तर प्रदेश नहीं मद्प्रदेश क चुना तो जब फूलन देवी को आत्मसमर्पन करने के लिए आना था तो उस समय लाखों लोगों की भीर सड़क पर आ गई और वो लोग कों लोग थे वो लोग वो लोग थे जो ये समझते थे कि फूलन देवी उनकी आवाज है उनका आत्म विश्वास है क्योंकि फूलन फूलन देवी गरीबों, कमजोरों, मजलूमों के पक्ष में खड़े होकर के नियाय की बात करती थी और ये सब किस्सा होता है फूलन देवी आत्मसमर्पन करती हैं वो अपनी शर्तें रखती हैं इंद्रा गांधी का एक वाक्या है बीबीसी पर ये इंटरिव्यू आपको प्राइम मिनिश्टर कहती हैं कि यह तो बहुत सुंदर नहीं है उसे दस से सुंदरी कहा जा रहा था और बात में इस मीडिया ने यह अपमानित किया कि वो तो देखने में सुंदर नहीं है वो तो बहुत बुरी शकल की है यह जो पैट्रियार्की है जो सुंदर होने के पै जिवन संगर्ष के बिना उथली नहीं लगेगी आत्मसमारपड होता है 1983 में शर्थ फूरंदेवी और उनके किसी भी गिरों के सदर से को फासी नहीं दी जाएगी और उनको बाकायदे पूरे आत्मसमान के साथ उनको गिरफतार किया जाए आत्मसमारपड करने के बाद जेल म रखा जाए और उत्तर प्रदेशमान रखा जाए तो 1983 से 1904 बे तक लगातार फूलंदेवी जेल में रहती हैं और याद रखे 11 साल जेल में फूलंदेवी रहती हैं जब तक कोई मुकदमा कोई सुनवाई नहीं होती है कि वह आत्मसमारपड किया और जेल में रखती हैं यह है न्याए प्रक्रिया जब भी आप इस तरह के विमर्शों पर आग बबुला हों आपके कान से धुआ निकलने लगे कि वह हिंसा करती हैं उन्होंने बेगुनाहों को मारा तो आप यह जरा देखिए न कि जेलों में बेगुना कोन लोग हैं जिनके कोड मुकदमों की में होती है और वो लोग जो पहले फूलन देवी मद्परदेश के जेलों में बन थी बाद में तिहाड जेल में बन रहीं और अरुनती राय तो यह कहती हैं और फूलन देवी की उपर जो किताब है इस किताब में भी इसका जिक्र मिलता है कि फूलन देवी का यूटरस निक करते हैं तो पूरे देश के सियासत में भूचाल आता है कि कैसे एक अपरादी एक डेकायत को जेल से बाहर कर दिया गया ये वो दौर नहीं था जब लोग मुक्षमंत्री बनने के बाद अपने उपर लगे मुकदमों को खुदी वापस कर लेते थे लोग तड़ी पार होने के बाद भी इस देश के सबसे बड़े मंत्री के पद पर बैठते थे ये वो दौर था जिसमें यह नयाय की बात की गई थी और फूलन देवी के उपर जब मुकदमों को वापस लेकर के एक नया जीवन जीने की जो एक मौका मिला उस वह मौका आता है उनिस सो चानबे में समाजवादी पारिटी लोक सबा का प्रतैशे बनाती और यह राजनिती के भुचाल के लिए परियाप्त था एक मला जाती की महिला जैसने आत्म सम्मान के लिए अपने वजूद के लिए आवाज उठाई उसको जेल से बाहर निकाला गया और उसको चुनाव लड़ने के ल चलते उनको एक नया मौका मिला फूलन देवी अपने इंट्रेव्य में कहती हैं कि मैं यह सोचती थी कि मुझे यह समाज कभी एकसिप्ट नहीं करेगा मुझे मुझे ड़कायत कहेगा और वहीं वो याद करती हैं कि सीता का अपरण करने वाले रावण का हर साल फुक पुत जाता है कि आपके साथ सबसे बड़ी त्रासदी क्या है तो उन्होंने कहा कि मुझे अगर मुझे मौका मिले तो मैं फिर से बच्ची बनना चाहूंगी और नया जीवन जीना चाहती हूं मैं फूलन देवी नहीं बनना चाहती और इस देश में किसी के साथ बनना हो जो फू पूलन देवी की और उन्होंच चानवे के चुनाव में वह समाजवादी पालिटी के टिकट पर मिरजापूर से चुनाव जीतती हैं और अंठानवे के चुनाव में वो लोकसभा में हार जाती हैं फिर तेरहवी लोकसभा के चुनाव में फिर से जीत जाती हैं और उसके ब कहां उनकी दिन दहाडे हत्या हो जाती है। कल पना करिए कि यह सब कैसे हो गया, यह कितना असान है यह। संससत्र चल रही है, वी वी आईपी लाका संसतों का आवास और लोक सभाब में लंच होने के बाद जब फूलन देवी वापस अपने घर आ रही होते हैं तो वहां उनक होने की यात्रा करती हैं। फूलन देवी पढ़ने के लालाईत होती हैं, एक इंटर्वु में कहती हैं कि मैं पढ़ना चाहती हूँ, क्योंकि मैं नया जीवन जीना चाहती हूँ, मुझे किताबें पढ़ना पसंद है, मुझे लेखना पसंद है। कल पना करिए उस महिला को जिसे ये सब मौका ही नहीं मिला गया और उसकी असमत को इस तरह कुछला गया गोया उसके life की कोई dignity नहीं हो कहां है समविधान, कहां है नयाय कहां है इंसा की परिबाशाएं वो सारे अपराधी करण की परिबाशाएं कहां है जब ये बातें सामने आती तो फूलन देवी एकलब सेना बना करके वन्चितों शोषितों के बीच एक काम करना चाहती है वो लगातार रामविलास पासवान के साथ या आप राखी बाते हुए रामविलास पासवान को इन तस्वीरों में देखिए या मुलायम सिंग्यादों को वो बार बार कहती है कि उन्होंने मुझे एक नया जीवन दिया वो लगातार ये कहती है कि मुझे इस देश के महिलाओं के लिए काम करना वो जेल में बंद महिलाओं के लिए काम करती है वो घरेलू हिंसा के शिकार महिलाओं के लिए काम करती तो एकलब इसेना बना करके वो लड़कियों और महिलाओं को ताकत वर हिम्मत वाला बनाने के लिए अलग-अलग देश के इलाकों में अपना काम कर रही होती है उत्राखंड की एक महिला जिसका नाम शाय सुनीता बताया जाता है उसके साथ एक उमाकर्षप नाम का व्यक्ति उसका दोस्त आता है और जो मिलने के लिए आते हैं और कहते हैं कि ये एक व्यक्ति है जो आपके साथ काम करना चाहता है और वह होता है शेर सिंग राड़ा 25 जुलाई 2001 का दिन नाग पंचमी का दिन उसी शेर सिंग राड़ा को ये उमेज सिंग ने BBC के इंटर्वु में खुद अपना ये बयान दिया है कि उसको फूलन देवी ने अपने हाथ से खीर खिलाई क्योंकि वह एक दो दिन पहले आ चु इसको मुकाम दिया जाता है और जब वापस दो पहर में अपने साथी सांसत की गाड़ी से फूलन देवी आती है क्योंकि उस समय उनकी गाड़ी बनने को गैरेज में गई होती है तो उसी के गेट पर वहरे रंग की मारूती खड़ी होती है जिसमें तीन नकाब पोशव्यक और फूलन देवी इधर से उतर कर पैदल आती हैं संसत की गाड़ी निकल जाती है और इधर से ये तीनों व्यक्ति पांच गोलियां फूलन देवी पर चलाते हैं जिसमें से तीन उनके शरीर पर लगती है और मस्तेश पर लगती है और फूलन देवी की वहीं हत्या हो जाती है और वो शेर सिंग्राडा उस समय घर में रहता है और उसके बाद वो तुरंट वहां से फरार हो जाता है और दो दिन बाद वो सहरनपुर पुलिस के सामने हाजिर होता है और खुद एक बालिया बयान देता है कि मैंने 20 साल पहले राजपूतों की आन बान शान में जो काला धबबा लगा था बहमाई कान उसका बदला लिया है और मैंने फूलन देवी को मारा है बात में तमाम इंट्रिव्यू में वो शेर सिंग्राडा पलड जाता है कि मैंने हत्या नहीं की लेकिन शुरुआत में उसने ये बयान दिया आरोप लगता है कि फूलन देवी के पती उमेद सिंग भे इस घटना में शामिल है बहुत तरह के विवादें बहुत तरह के राजनी थी है मगर अफसोस की बात ये कि एक महिला जो जब तक डकैट समझी गई तब तक वो अलग तरह से साजिशों का शिकार होती रही जेल में रही तो अलग तरह से साजिशों का शिकार होती रही और जब वो एक नया जीवन जीना चाह रही थी वो एक नया सफर का अगास कर रही थी एक तरफ वो अपनी आत्मकथा लिखवा रही थी एक तरफ एकलब सेना के जरिए महिलाओं लड़कियों और वन्चितों के लिए काम कर रही थी उसे साजशन गोली का शिकार दिन दहाडे दिल्ली के विवी आईपी में इलाके में कर दिया जाता है यह है इस देश का लोकतंतर और यहां आकर के आप से सवाल पूछना मौजू हो जाता है कि ऐसा क्यों है कि यह सब कुछ इतना असानी से हो गया उलायम सिंग्यादों के पहल पर उनके शव को उनके लोकसबाक्षित भदोही ले जाए जाता है आम जनता उनके धर्शन को मड़ती है तमाम बड़े बड़े नेता अफसोस जाहिर करते हैं अब इससे दल्चस्प बात समझे कि जिस व्यक्ति ने सामने आकर के यह कहा कि मैंने फूलन देवी के हत्या की है वह 2004 में यह बयान देता है कि मैं चन्द दिनों में तिहार जेल से फरार हो जाऊंगा और 17 फरवरी 2004 को तिहार जेल से फरार हो जाता है एक टेमपू आता है और वो इसमें से एक वर्दी धारी उतरता है और कहता है कि मुझे शेर सिंग राणा को पेशी के लिए ले जाना है और तिहार जेल के सारे करमचारी उसे दे देते हैं यानि 17 फरवरी 2004 को गोशना करने के बाद वो शेर सिंगराणा जेल से फरार होता है 17 मई 2006 को कुलकाता के गिश्ट हाउस से दुबारा गिरफतार होता है 14 अगस 2014 में दिल्ली की नीचली अजालत उन्हें आजीवन का रावास देती है अक्टूबर 2016 में दिल्ली हाई कोड पचास हजार के जुर्माने पर शेर सिंगराणा को जमानत दे देती है और अखबार की भाषा देखिए ये भाषा आपको बताएगी कि इस देश में वन्चिस शोशित अब के कहोने के बाद अब्द्धकेत ही रह जाते है और जब यह शक्स बाहर आता है तो इसे हिंदू हिर्दे सम्राट कह करके सम्मानित किया जाता है यह राजपूतों की आनबान शान होता है यह तलवार लेकर प्रदर्शन करता है यह इस देश में होता है एक मलाह जाती की महिला जो जीवन भर जाती वाद सामंत वाद और पित्ति सता से लड़ने के प्रतीग बनती है उसका हत्यारा इस देश में राजपूतिक पार्टी बना बना करके घूम घूम करके स्वागत सम्मान समारोह में अपने को गौरवानित महसूस कर रहा है और यह भीड कौन लोगों की भीड़ है यह भी आप देखिए फूलन देवी ने अपनी एक जीवनी भी लिखवाई आई फूलन देवी दो आटो बायोग्राफी अफ इंडियाज बैंडिट क्वीन जिसमें फूलन कहती हैं कि वर्ट अदर काल्ड काइम आई काल्ड जिस्टिस जिसे बाकी लोग अपराद कहते हैं मैं उसे न्याय कहते हूँ मैं फिर से कह रहाँ फूलन देवी पर बात करते हुए आपको ठहरना होगा और अपराद के समाशास्त्र पर डकैत होने के समाशास्त्र पर हिंसा के समाशास्त्र पर ठहर कर विचार करना होगा पित्र सत्ता जाती वाद सामन्त वाद इन तीनों के नेकसस को ले करके अगर आप इन शब्दों के गहरे मनुविज्ञान को समाशास्त को समझेंगे तभी आप फूलन जैसी शक्सियत के साथ नयाय कर पाएंगे जो इस देश के बुद्धिजीवियों ने अकादमीक जगत न 1994 में एक फिल्म बनाई जिसमें सीमा विश्वास ने फूलन देवी का रोल किया जिस पर कई तरह के आरोप लगे खुद फूलन देवी ने भी कई आपतियां दर्ज कराई मगर बावजूद इसके वो फिल्म बेंजिट कुईन देश ही नहीं पूरे दुनिया में लोकपरी क अपना एक पत्र बेवार किया फूलन देवी के साथ और जो फूलन देवी ने इसका जवाब दिया तो मैक्स हैम वापस यहां इंडिया आते हैं और फूलन देवी के साथ बाचित करते हैं पत्र बेवार करते हैं और इन सब से मिल करके एक जीवने लिखते हैं जिसे ओट ल टाइम्स लिखता है कि वन अफ इंडियाज मोस्ट रिमार्केबल वुमेन वह रोबिन होड अपने जीवन के उत्तरकाल में बुद्धिश्म के करीब जा रही होती है। अपने उस पूरे वजूत के साथ जिन्दा है। पूलन देवी को एक विद्रो ही समझते रही और हमारे देश में फूलन देवी एक अपराधी ही रही। जबकि फूलन देवी अगर किसी और मुल्क में होती या यही मुल्क अगर वाकई एक डिमोकरिटिक इंस्टिटूशन होता आजाद खयाल होता तो वो फूलन देवी को अपने सराखों पर बिठाता। कि कि हिंसा की परिभाषा दमन वशोशन की परिभाषा आप केवल यह देख रहे हैं कि कुछ पुरुशों को मार दिया जिसको आप कहने बेगुना और आप कभी इस डिस्कोर्स में नहीं गए कि फूलन देवी और उसके लोग लगातार पूछते रहे कि आप हमारे बलातका के समयरों का साथ दिया फूलन देवी का न उस दिन साथ दिया और उस गुसे में फूलन देवी का याक करोश सामने आता है हजारों साल के संघर्षों के इतिहास में आप देखेंगे कि एक महिला जब अपने विद्रोह में आवाज उठाती है तो वो फूलन देवी बनती है डॉक्टर लोया कहते थे कि इस देश की महिलाओं को सीता सावित्री नहीं द्रोपदी के पास जाना चाहिए द्रोपदी को आइकॉन मानना चाहिए मैं ये बात कहता हूँ कि इस देश की महिलाओं को फूलन देवी को अपना आइकॉन मानना चाहिए जिसके आँखों को देख करके किसी को भी बलातकार करने के पहले हजार बार सोचना पड़े इस देश में पेट्रियार की आज भी हाथ रस उन्नाव कर रही है कठुआ की गैंग रेप के शिकार लोगों के कुन्याए नहीं मिला उन्नाव की रेप पीडिता को नहीं मिला कहां मिला हाथ रस में जो बेटी रात को जला दी गई वो महिला कोन लोग है अगर फूलन देवी इस देश के आईकॉन होती तो कठुआ उन्नाव वहाथ रस नहीं होता और फूलन देवी हाथ रस के बलातकार पीडितों को याद नहीं आती यह है फूलन देवी की आवाज यह है फूलन देवी की एहमियत इस बात को आपको समझना होगा नागारजुन ने कविता लेकि फूलन देवी पर इन तस्वीरों के साथ इन कविताओं को मैं आपके बीच में रखना चाहता हूँ महिलाओं के मद छिपी है सौ सो डांके डाले उसने एक एक के नाक तराशी एक एक की कुतर गई है कान दस्यों की तो आँखे फूरी बदल बदल कर घोड़े उड़ती जिला बदलती ही रहती फूलन देवी दुरगा माता की बेटी है कौन सामना कर सकता है दाएं बाएं बीसों को डंडा करती है कारतूसों की मालाओं से हमने उसको पहचाना था मैनपुरी के एक गाउं में ठाकूर के घरड़टी हुई थे फूलन देवी लगता था हां सिंग वाहिनी प्रकट हुई है मैनपूरी के एक गाओं में नगारजुन की एक कविता बहुत कुछ कहती है माथे पर लाल पट्टी डाले एक ऐसी लड़की जो चाहती तो आत्म हत्या कर लेती और फिर जाने के इतनी फूलन देवी अन्याई वशोशन का शिकार होती रती मगर उसने पहले बंदूक उठाई बाद में कलम उठाई न उसका बंदूक उठाना इस जमाने को रासाया न उसका कलम उठाना रासाया पहले डकैतों के हाथों उसकी असमत लूटी गई उसकी आत्मसमान को जमीदोज किया गया और बाद में वच्छ कलम से एक नया इतिहास लिख रही थी आजाद भारत में चुनी हुई प्रतनिधी थी उसे दिन दहड़े गोलियों से मारा गया फिर इस देश में जिंडर डिसकोर्स कहा है एक कविता के साथ छोड़े जाता हूँ कि छोड़ो महदी खड़क समालो खुद ही अपना चीर बचालो द्यूत बिछाए बैठे शकुनी मस्तक सब बिक जाएंगे सुनो द्रोपदी शस्त्र उठालो अब गोविंद ना आएंगे कब तक आस लगाओगी तुम बिके हुए खबारों से कैसी रक्षा मांग रही हो दूशासन दरभारों से स्वयम जो लज्जाहीन पड़े हैं वे क्या लाज बचाएंगे सुनो द्रोपदी शस्त्र उठालो अब को विंद ना आएंगे कल तक केवल अंधा राजा अब गुंगा बहरा भी है होंट सी दिये हैं जनता के कानों पर बहरा भी है तुम ही कहो ये अश्र तुम्हारे किसको क्या समझाएंगे सुनो द्रोपदी शस्त्र उठालो अब गोविंद ना आएंगे उमेद करता हूँ कि फूलन देवी को इस बातचीत के बाद आप नए सेरे से पढ़ने समझने वा जानने की कोशिश करेंगे और नए डिस्कोर्स में फूलन देवी को जिंडर जेश्टिस को सोसल जेश्टिस को समझने में काम्याब होंगे बहुत सामान इसा परिचे समाजिक नएकी पारचाला के इस वीडियो में आपको मैंने दिया है आपको ये बातचीत कैसी लगी नेचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा अगर आपको ये बातचीत पसंद आ रही तो उसे शेयर करिए लोगों तक पहुँचाईए ताकि लोग समझ पाएं कि उनका अतीद किन शांदार पन्नों से लिखा गया है जो उन तक नहीं पहुँचने दिया जा रहा है फिर मिलेंगे किसी और विश्या के साथ तब तक के लिए देखते रहे समाजिक नयकी पार्चाला आप सबी को बहुत बहुत धन्यवाद